दोस्तों ये है iphone 12 और ये है iphone 12 Pro Max। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको इन दोनों Smartphone के बारे में जानकारी दूंगा। Unboxing तो नहीं कह सकते क्योंकि इन दोनों Smartphone को मैं खुद यूज़ करता हूं। तो फ्रेंड्स, बॉक्स पैकिंग आप देख लीजिए, यहाँ पर साइज में भी अंतर है, बॉक्स बड़ा है iPhone 12 Pro Max का। इसके अलावा मोबाइल का जो डिज़ाइन है वो बॉक्स पर आपको देखने को मिल जाता है। iphone के लोगो लगे हैं ऊपर नीचे और पीछे की साइड थोड़े बहुत हेडलाइन फीचर्स आपको नजर आएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब इन दोनों Smartphone के बॉक्स को हम ओपन कर लेते हैं। और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, क्योंकि ऐसी वीडियोस रेगुलर मैं आपके लिए यहाँ पर लाता रहता हूं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें सबसे ऊपर देखने को मिल जाते हैं Smartphone. तो ये है iphone 12 और ये है 12 Pro Max। तो इन दोनों Smartphone का जो बैक लुक है वो कुछ ऐसा आपको नजर आएगा। 12 पर हमने लेमिनेशन किया हुआ है, इसलिए आपको यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रैच नजर आ रहे होंगे, लेकिन यहाँ पर हम अगर इसे रिमूव करें तो बिल्कुल क्लियर बैक पैनल आपको दिया गया। तो लेमिनेशन लगा के रखना चाहिए वैसे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको डुअल कैमरा नजर आ रहे होंगे, दो बराबर साइज के लेंस हैं जो हैं 12 प्लस 12 मेगापिक्सल के दो कैमरा। इसमें ये प्राइमरी कैमरा है और दूसरा अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा है। फ्रंट में भी आपको 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वहीं अब हम नजर डालें 12 Pro Max पर, तो ये हमारे पास गोल्ड कलर है और ये था ब्लू कलर। तो गोल्ड कलर कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। बीच में एप्पल का लोगो दिया गया है, काफी अच्छी फिनिशिंग के साथ बैक पैनल आपको मिलता है, बिल्कुल फ्लैट बैक पैनल है इसका। और यहाँ ट्रिपल कैमरा, दोनों Smartphone के कैमरा आपको एक साथ दिखा देते हैं। तो इधर दो हैं तो इधर हैं तीन कैमरा और तीनों हैं बारह मेगापिक्सल के। तो जिसमें प्राइमरी कैमरा है बारह मेगापिक्सल और दूसरा जो 12 मेगापिक्सल का कैमरा है वो है टेलीफोटो कैमरा और तीसरा ultra wide angle camera with LED flash light. यहाँ भी आपको फ्रंट में 12 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा ही मिलता है। दोनों मोबाइल के जो कॉर्नर हैं वो कुछ ऐसे आपको नजर आएंगे, बिल्कुल फ्लैट हैं। और यहाँ पर जो गोल्ड फिनिशिंग आपको 12 Pro Max में मिलती है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। ये पावर ऑन की यहाँ पर दिए गए हैं दोनों Smartphone में और ऊपर की साइड आपको दोनों Smartphone में कुछ नहीं मिलता है। लेफ्ट साइड में सबसे ऊपर आपको ये डू नॉट डिस्टर्ब की दी गई है, अगर इसे आप इनेबल कर लेते हैं तो आपका जो फोन है वो बिल्कुल साइलेंट मोड में रहेगा। इसके अलावा वॉल्यूम रॉकर्स, नीचे आपको यहाँ और यहाँ पर सिम ट्रे दी गई है जहाँ आप सिंगल सिम ही यूज़ कर सकते हैं। हालांकि दोनों ही Smartphone में आप ई सिम का यूज़ भी कर सकते हैं। बॉटम में देखें तो यहाँ आपको स्पीकर, प्राइमरी माइक और चार्जिंग जैक दिए गए हैं। दोनों ही Smartphone को ऑलरेडी हमने बूट करके रखा हुआ है, तो दोनों Smartphone के जो आइकन हैं वो बिल्कुल एक जैसे आपको नजर आएंगे। बिल्कुल सेम इंटरफेस आपको दोनों Smartphone का दिया गया है। इसके अलावा दोनों के जो एज और बेजल्स हैं वो भी बिल्कुल कॉर्नर से और बॉटम से आपको बिल्कुल सेम टू सेम देखने को मिलते हैं। ऊपर जो नॉच है वो आपको काफी बड़ी देखने को मिलती है। इसके अलावा दोनों में आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है। चलिए दोस्तों बात करते हैं डिस्प्ले साइज की। तो 6.1 इंच की OLED डिस्प्ले आपको मिलती है iphone 12 में, जिसका एस्पेक्ट रेशो 19.5:9, स्क्रीन रेजुलेशन 1170 इंटू 2532 पिक्सल का और पिक्सल डेंसिटी 457 पीपीआई की दी गई है। इसमें आपको 625 निट्स की ब्राइटनेस मिलती है। वहीं iPhone 12 Pro Max में आपको 6.7 इंच की OLED display दी गई है, जिसका एस्पेक्ट रेशो 19.5:9, स्क्रीन रेजुलेशन 1284 इंटू 2778 पिक्सल का और पिक्सल डेंसिटी आपको 457 ppi की मिलती है। 800 निट्स की ब्राइटनेस आपको इसमें दी गई है। दोनों स्मार्टफोन को एक साथ रखें तो अंतर देख सकते हैं साइज का, काफ़ी बड़ा है साइज में यहाँ पर iPhone 12 Pro Max, जबकि काफ़ी कंफर्टेबल इन हैंड फील आपको काफ़ी अच्छा लगेगा हाथ में iPhone 12, जबकि ये थोड़ा सा बड़ा लगेगा और भारी भी बहुत ज़्यादा है। 226 ग्राम का है ये स्मार्टफोन, जबकि एक सौ बासठ ग्राम का हमारा iPhone 12 है। दोनों के अंदर बैटरी की बात की जाए तो 2815 एम एच की बैटरी आपको iPhone 12 पर और 3687 एम एच की बैटरी आपको iPhone 12 Pro Max पर लगी हुई मिलती है। iPhone 12 की हाइट है 146.7 मिलीमीटर और 12 Pro Max की हाइट है 160.8 मिलीमीटर। विड्थ देखें तो 71.5 मिलीमीटर की विड्थ आपको 12 में और 12 Pro Max में मिलती है 78.1 मिलीमीटर की विड्थ। थिकनेस दोनों की बिल्कुल सेम है 7.4 मिलीमीटर और वेट तो आपको बता ही दिया है। चलिए दोस्तों अब सेटिंग पे नज़र डालते हैं। शुरुआत iPhone 12 से करते हैं। तो इसकी सेटिंग को जैसे ही आप ओपन करोगे अंदर इंटरफेस कुछ ऐसा आपको नज़र आएगा। तो यहाँ पर हम चलते हैं जनरल में। जनरल में आपको सबसे ऊपर अबाउट फ़ोन सेक्शन दिया गया है, तो यहाँ पर आपको iphone की सारी डिटेल्स मिल जाती हैं। बात करें यहाँ पर इसके प्रोसेसर की, तो इसमें आपको मिलता है 3.1 गीगाहर्ट्ज़ का हेक्सा कोर प्रोसेसर और चिपसेट आपको एप्पल ए फोर्टीन बायोनिक का दिया गया है, फाइव एन एम का फैब्रिकेशन और इसमें आपको four G B RAM L P D D R four की मिलती है और सिक्सटी फोर जी बी का ये सिक्सटी फोर जी बी वेरिएंट है, तो सिक्सटी फोर जी बी स्टोरेज आपको इसमें दिया गया है और स्टोरेज टाइप एन वी एम ई का दिया गया है। वहीं अब नज़र डालते हैं iPhone 12 Pro Max की सेटिंग में, तो यहाँ भी जो इंटरफेस है वो बिल्कुल वैसा का वैसा आपको नज़र आएगा। जहाँ हमको जाना है जनरल में और यहाँ भी अबाउट फ़ोन सेक्शन सबसे ऊपर दिया गया है, तो यहाँ आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। तो इसमें भी आपको बिल्कुल सेम 3.1 गीगाहर्ट्ज़ का हेक्सा कोर प्रोसेसर दिया गया है, chipset Apple A fourteen bionic, five N M fabrication, six G B RAM L P D D R four X की मिलती है, one twenty eight G B variant है, तो आपको इसमें एक सौ अट्ठाईस जी बी का स्टोरेज मिल जाता है। बाकी तो एक्सपेंडेबल मेमोरी दोनों स्मार्टफोन में आप बढ़ा नहीं सकते। स्टोरेज टाइप एन वी एम ई का आपको इसमें भी दिया गया है। एक छोटी सी नज़र दोनों स्मार्टफोन के कैमरा पर डालते हैं जिसके लिए ये स्मार्टफोन जाने जाते हैं। तो फ्रेंड्स काफ़ी कमाल के कैमरा आपको मिल जाते हैं, कलर्स, ब्राइटनेस, क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आपको मिल जाती है। चलिए यहाँ पर जूमिंग देखते हैं। तो iphone 12 से आप कर पाओगे 5x तक जूम, ये हमने यहाँ पर पाँच गुना जूम कर दिया है। वहीं iPhone 12 Pro Max से आप कर पाओगे पूरा का पूरा 12 गुना जूम। ये देखिए यहाँ पर जूम क्वालिटी, इमेज फटती नहीं है, कलर फेड नहीं होती है, तो काफ़ी अच्छी क्लैरिटी आपको मिल जाती है। इसके अलावा कैमरा में आपको कई सारे फीचर्स भी मिल जाते हैं। आपको अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा दिया गया है तो 0.5 मेगापिक्सल तक आप जूम आउट भी कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको फ़ोन में फिल्टर लगाने हो तो आपको यहाँ पर कई सारे सैचुरेशन आप बढ़ा या घटा सकते हैं या फिर आप फिल्टर का यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे अच्छे अच्छे फिल्टर्स आपको यहाँ पर मिल जाते हैं। और ये रहे दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा। थोड़ा सा यहाँ पर लाइटिंग इशू है तो इसलिए आपको यहाँ पर ठीक से इमेज दिख नहीं रही होगी। तो यहाँ पर आपको जूम करके दिखाएं तो दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट सेल्फी कैमरा से आप जूम नहीं कर सकते, लेकिन जूम आउट ज़रूर कर सकते हैं। ये देखिए दोनों स्मार्टफोन के कैमरा से हल्का सा जूम आउट हो रहा होगा, जिससे आप ग्रुप सेल्फी भी आसानी से ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थे iPhone 12 series के दो बेहतरीन स्मार्टफोन। दोनों स्मार्टफोन अपनी विशेष खूबियों के साथ आते हैं। बात करें इनके प्राइस की तो वो आपको ऑनलाइन अमेजन पर दिख जाएंगे या फिर एप्पल स्टोर पर आप देख सकते हैं, ऑनलाइन चेक कर सकते हैं इन दोनों का प्राइस। तो फ्रेंड्स कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये दोनों स्मार्टफोन कैसे लगे, क्या आप इन्हें परचेज करना चाहोगे। आशा करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी के जरूर कुछ ना कुछ काम आएगी, जिससे आपको मोबाइल परचेज करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।